नमस्कार, स्वागत है आप सभी का jansatya news पर। मैं हूं आपके साथ अनु सिंह। खबरों की शुरुआत करेंगे मोदी सरकार 2.0 के एक साल पूरे होने पर, जहां बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कहा है कि ये सफर काफी चुनौतियों वाला था। पिछले एक साल के दौरान हमारी सरकार ने अकल्पनीय चुनौतियों का सामना किया। वहीं कोरोना महामारी के इस मुश्किल दौर में भी पीएम मोदी ने सामने से नेतृत्व संभालते हुए देश को सही दिशा में आगे बढ़ाया। जेपी नड्डा ने कहा कि लॉकडाउन की शुरुआत में भारत की कोरोना टेस्ट की क्षमता सिर्फ दस हजार टेस्ट प्रतिदिन थी, जो कि आज बढ़कर एक दशमलव साठ लाख टेस्ट प्रतिदिन हो गई है। शुरुआत में पीपीई किट्स की कमी थी, लेकिन आज देश में तकरीबन चार दशमलव पचास लाख पीपीई किट्स प्रतिदिन बन रही हैं। करीब अट्ठावन हजार वेंटिलेटर्स देश में बन रहे हैं। उन्होंने कहा कि भारत में इस संकट में खुद को संभाला है भारत ने और प्रधानमंत्री के नेतृत्व में ही हम आत्मनिर्भर भारत की ओर आगे बढ़ रहे हैं। बढ़ेंगे आगे। बसपा सुप्रीमो मायावती ने केंद्र की मोदी सरकार पर निशाना साधा। मायावती ने पीएम मोदी के दूसरे कार्यकाल के पहले वर्ष को विवादों से घिरा बताया। इसके साथ ही बसपा सुप्रीमो ने पीएम मोदी को कई सलाह देते हुए एक के बाद एक तीन ट्वीट भी किए, जिसमें उन्होंने कहा कि मोदी सरकार के एक वर्ष पूरे होने पर आज अनेकों वादे किए गए, किंतु ये जमीनी हकीकत पर और जनता की सोच समझ से दूर ना हो तो बेहतर होगा। वैसे इनका ये कार्यकाल अधिकतर मामलों में काफी विवादों से घिरा रहा है, जिन पर इनको देश और आम जनहित में जरूर गंभीरता से चिंतन करना चाहिए। उधर लखनऊ में धर्मगुरुओं ने शुक्रवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र लिखकर मंदिर, मस्जिद, चर्च और गुरुद्वारे खोलने की इजाजत मांगी है। उन्होंने कहा कि सरकार लॉकडाउन और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करने की हिदायत के साथ धार्मिक स्थलों को खोलने की इजाजत प्रदान करे। मुख्यमंत्री को भेजे पत्र में धर्मगुरुओं ने कहा कि सत्तर दिनों से लोग धार्मिक स्थलों में नहीं जा पा रहे हैं। पूजा अर्चना, इबादत नहीं कर पाने से बहुत से लोग बेचैन हैं, वे डिप्रेशन का शिकार हो गए हैं। धार्मिक स्थल खोलने के लिए सरकार की जो भी शर्तें होंगी उसी के अनुसार अमल किया जाएगा। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन चार खत्म होने वाला है, लेकिन वायरस का प्रकोप कम नहीं हो रहा। ऐसे में लॉकडाउन पांच भी लागू हो सकता है। लद्दाख में सीमा विवाद को लेकर भारत और चीन के बीच चल रही तनातनी पर केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एक निजी चैनल पर कहा है कि भारत कभी भी किसी देश के साथ युद्ध नहीं चाहता। पड़ोसी देशों के साथ हम अच्छे रिश्ते बनाकर रखना चाहते हैं। भारत और चीन के बीच सीमा विवाद पहले से रहा है। पेट्रोलिंग के दौरान कई बार सीमा पर भारतीय और चीनी सैनिकों के बीच विवाद हुआ, लेकिन इस बार स्थिति थोड़ी अलग है। हमारी चीन के साथ बातचीत चल रही है, जल्द ही इसका समाधान निकलेगा। साथ ही उन्होंने पीओके को लेकर कहा है कि पीओके भारत का अभिन्न अंग है, ऐसे में पीओके कभी भी हमारा हो सकता है।
समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बड़ी बात कही है। अखिलेश यादव ने कहा है कि आने वाले विधानसभा चुनाव में वे किसी भी बड़ी पार्टी के साथ गठबंधन नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी प्रदेश में अकेले ही चुनाव लड़ेगी। चाचा शिवपाल यादव पर बोलते हुए कहा कि सपा से जसवंत नगर सीट पर कोई उम्मीदवार नहीं उतारा जाएगा। इस खास पेशकश में इतना ही। ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।